मेरे उत्राखन में पहले से ही मजबूत और सुरक्षित मकान बनाने की परंपरा वर तक्निकी अपनाई गई है ताकि आपदा भूसकलन और भूकम से बचा जा सके आपने कई तरह की आपदाओं पर संस्ता की तरफ से काम किया है और कई आपदाएं देखी है तो आपको क्या लगता है कि पहाड में कैसे घर होने चाहिए अग怖ण फ्रांद इसति एतते है तो में देखा जाया है और अप पहाड में किस परकार के घर नाइ जाती है जिसके लिए वो लकड़ी के जोड़ इस्तमाल क्या करते थी परन्तो जैसे जैसे बिकास हुआ और बिकास की रफ्तार बड़ी तो वो चीजें धीरे-धीरे हड़ती गई और अब बहार का मैट्रियल, सिमेंट, सरिया और कंक्रीट लगाई जा रही है जो कि हमारे पहार के हिसाब से काभी खतरनाक है बुचाय वाले छेतरों में कम उचाय के घर बनाए जाती थे और उस पर लकड़ी के जोड पड़ती थी जिससे कि वो घर का एक डब्बे की तरह सकल लेता था कि एक डब्बे की आकार में रहता था भूकम से कैसे बचा जा सकता है ऐसे मकानों को बना के इस मकाम को पहले वाले जो मिस्त्री थे पुराने मिस्त्री उने काफी चोड़ी दिवाने बना रखी है, पत्थरों का जोड़ और तोड़ जंग से लगाते हैं, ताकि उसमें मकाम में कोई दरार ना आने पाए, मकाम दिनने न पाए, और इस जंग से उनकी बड़ी कड़ा इस पर पूरे लकड़ी का काम हो रखा है, जो कि मकान को भूकम अबरोदी बनाता है, और साथ ही साथ इस पूरे मकान को मजबूती भी देता है। इंडिया अनहर्ट के लिए गैर साइन उत्राखन से मैं लक्ष्वी नोटियाग